देश में हर साल दिव्यांगों के लिए कई बड़े बड़े एलान किये जाते हैं उम्मीदें दिखाई जाती है और जगाई जाती है लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही कहती है शायद इसलिए कौट ने सरकार सिस्टम को एक बार फिर नीन से जगाने की कोशिश की है विशेश योग्यजन अदालत के एक आदेश में राजस्थान और सूबे के सभी जिलों में दिव्यांग जनों के लिए सभी धार्मिक स्थलों और सिनिमा घरों रैंप बनवाने का फैसला सुनाया है प्रदेश में दिव्यांगों की संख्या 16 लाग है लेकिन अभी भी अधिकतर सिनिमा घरों और धार्मिक स्थलों पर रैंप की कोई वेवस्था नहीं है जबकि नियमों के नुसार सभी सिनिमा घरों और धार्मिक स्थलों पर रैंप होना चाहिए यही वज़े है कि दिव्यांग जन अधिकार अधिनियम 2016 की धारा 45 की तहट कौट ने राज्य सरकार को निस्थलों पर रायंप बनाने का फैसला सुनाया दिब्यांग अधिकार अधिनियम 16 की धारा 45, 39 और 3 एक के प्रावधान के वनसार राइस्तान सरकार दिब्यांग जनों को बाधारहित आवगवन की सारी सुवधाय उपलब करवाने के लिए दंभीर है उसी द्रस्टी में हमने सरکार को पत्र लखाए कि प्रदेश के सभी सिनेमा होलों, धारमिक इस्तलों, और बैदानसा ववबहन में रैम्प, लिट य आदि सारी सुवधायें सुनिशित की जाएं आईए हम आपको बताते हैं कि प्रदेश के किन प्रमुग धार्मिक स्थलों पर रैंप की व्यवस्था नहीं है जैपुर के मोती जूंगरी गणेश मंदर में दिव्यांग जनों के लिए दर्शन की व्यवस्था सुगम नहीं है खोली के हनुमान मंदर में जाने के लिए लिफ्ट तो है लेकिन सवामणी स्थल पर कोई रैंप नहीं है करॉली के कैला देवी मंदर, खाटू शाम मंदर, सालासर बाला जी, गलता धाम में रैंप की कोई व्यवस्था नहीं है जामा मजद, राज़पार्क का गुरुद्वारा, दिव्यांग फ्रेंडली नहीं है सामौध हनुमान मंदर में रोब वे बना हुआ है लेकिन वो चालू नहीं किया गया जमवाई मंदर, देविस्थान विभाग के अधिकतर मंदिरों में कोई व्यवस्था ही नहीं वैसे तो केंद्रा राजिस सरकारों की तरफ से हमेशा कोई नीती बनाई जाते है लेकिन उन्हें अम्मी जामन नहीं पहनाए जाता लेकिन अब कॉर्ट के फैसले के बाद देखना ये होगा कि सरकार कितनी तेजगती से कारवाई करती है आशीश चोहन, जी मीडिया, जैप